Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग और शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। आप सभी के लिए फिर से एक बड़ी भर्ती लेकर आ चुका हूँ, इनकी परमानेंट आपके यहाँ पर जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, इस चैनल के माध्यम से मैंने आपको एक या डेढ़ महीने पहले जो आरएमएल की जो वैकेंसी थी, यानी कि परमानेंट जो नर्सिंग ऑफिसर वैकेंसी थी आरएमएल की, तो उसके बारे में अपडेट बताया था कि आपको मार्च के अंदर नोटिफिकेशन मिलेगा, ऐसा मैंने अपडेट दिया था पहले। तो फाइनली जो आपका नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ हो चुका है आरएमएल की तरफ से, यानी कि RML Permanent Nursing Officer की वैकेंसी के लिए आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर क्या कर दिया गया है, रिलीज कर दिया गया है। ठीक है, तो इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीटली यहाँ पर जानकारी आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि इसका नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे। ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, तो सब चीज़ों के बारे में जानकारी आप सभी को दूंगा। मेरे प्यारे साथियों से सभी से यही निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाएं। साथ ही साथ एक आपको बड़ी खुशखबरी देनी है कि आप सभी का प्यार और सहयोग की वजह से, ठीक है, इस चैनल के ऊपर बीस हज़ार जो यूट्यूब फैमिली है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन्स की आप सभी के विश्वास की वजह से, सपोर्ट की वजह से आज हम यहाँ तक पहुँचते रहे हैं। तो ऐसे ही साथ हमारा देते रहे। आप सभी को मैं टाइम से रेगुलरली अपडेट लाता रहूँगा और आप हमें ऐसे ही प्यार बरसाते रहें। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, doctor Ram Manohar Lohia institute of the medical science यानी कि आरएमएल की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर निकाली गई है। परमानेंट आपकी यहाँ पर जो वैकेंसी है वो होने वाली है। ठीक है, इसके अंदर देख लीजिएगा एडवर्टाइजमेंट नंबर आपका यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है, आरएमएल आईएमएस दो। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो यहाँ पर रिलीज आपका कर दिया गया है। जिसकी देख लीजिए डेट निकली है पाँच मार्च। ठीक है, पाँच मार्च को इसका जो एडवर्टाइजमेंट है वो आपका यहाँ पर रिलीज किया गया है। Notification for the recruitment of the non teaching post, यानी कि यहाँ पर देख लीजिएगा आपका जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज हुआ है किसके लिए, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आपका जो नोटिफिकेशन है वो आपका यहाँ पर रिलीज किया गया है। जिसके अंदर आपको दिखाया गया है कि online applications were invited from the eligible Indian national of the filling of various non teaching post, यानी कि नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म के लिए यहाँ पर आपको इन्वाइटेड किया गया है। जिसका जो पे स्केल आपका रहेगा लेवल सात के हिसाब से आपकी जो सैलरी है अब वो आपकी यहाँ पर रहने वाली है। ठीक है, यानी कि लेवल सात के हिसाब से आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। आरएमएल की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। ठीक है, इसके अंदर देख लीजिए आपकी पोस्ट कौन कौन सी रहने वाली है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो ये देख लीजिएगा नेम ऑफ the post आपको दिया गया है और आपको पे लेवल बी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा नर्सिंग ऑफिसर की आपकी जो पोस्ट है वो आपकी रहने वाली है, लेवल सात के हिसाब से आपकी जो सैलरी रहेगी। उसके बाद में टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट आपको दी गई है, डाइटिशियन की पोस्ट दी गई है, इसकी सैलरी भी आपकी लेवल सात के हिसाब से रहेगी। उसके बाद में नेक्स्ट देख लीजिएगा ophthalmic technician grade first technician assistant ENT technician radiographer technician रेडियोथेरेपी, जूनियर ऑक्यूपेशनल, इस प्रकार से काफ़ी सारी पोस्ट है। मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की भी पोस्ट है। लेवल छः के हिसाब से यहाँ पर सैलरी रहेगी। डेंटल टेक्नीशियन की पोस्ट है, इनकी सैलरी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप कब से स्टार्ट होंगे और आपके जो लास्ट डेट है वो कब से रहेगी। तो इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, online application form from the displayed on the institute की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि आरएमएल की ऑफिशियल वेबसाइट है, उस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पर फुल डिटेल एडवर्टाइजमेंट वहाँ पर रिलीज़ किया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिए W W dot D R M L I M S dot A C dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि आरएमएल की ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट है। एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको इसी वेबसाइट से आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर देख लीजिएगा एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जाएंगे, ये चीज़ भी आपको यहाँ पर दिया गया है कि during third week and fourth week, यानी कि थर्ड और फोर्थ वीक मार्च के अंदर आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके भरे जाएंगे, यानी कि 10 या 15 दिन के अंदर एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग हो जाएगी आरएमएल की तरफ से। तो बहुत ही बड़ी खुशखबरी यहाँ पर देखने को मिलेगी आप सभी के लिए, बड़ी जानदार भर्तियाँ आप सभी के लिए यहाँ पर आ रही हैं। तो ये इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन था। यहाँ पर देख लीजिए detail information regarding the post, यानी कि नंबर ऑफ the post वगैरह के बारे में जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। और ऑफिशियल वेबसाइट पर एक या दो दिन के अंदर यहाँ पर डाल दिया जाएगा, आपका फुल डिटेल एडवर्टाइजमेंट है वो यहाँ पर आपका रिलीज कर दिया जाएगा। और जैसे ही फुल डिटेल एडवर्टाइजमेंट आता है तो आप सभी तक मैं पहुँचाने की बिल्कुल कोशिश करूँगा, को, कोशिश करूँगा कि आप सभी तक यहाँ पर टाइम से आपके लिए यहाँ पर अपडेट है वो पहुँचा दूँ। जैसे ही इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पर देख लीजिए प्रेजेंट में आपका जो नोटिफिकेशन है सिर्फ आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर रिलीज हुआ है। अब जो बात करेंगे कि यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो तो आपके 10 या 15 दिन के अंदर स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन इसकी कब तक इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो चलने वाले हैं, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आप सभी के लिए। तो इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म आपके चलेंगे वो लगभग आपके 25 से लेकर 30 अप्रैल तक आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके चलने वाले हैं, यानी कि पूरे आपके ये मान लीजिए 20 से 25 दिन आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके चलेंगे। तो बिल्कुल आप इस चैनल को विजिट करते रहिए, जैसे ही इसका फुल डिटेल नोटिफिकेशन आता है तो आप सभी तक मैं बिल्कुल पहुंचाने की कोशिश करूंगा। बात करें इसके अंदर क्वालिफिकेशंस के बारे में कि कौन-कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज को आप, आप अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें देख लीजिएगा क्वालिफिकेशन के बारे में अगर मैं डिस्कस करूं तो क्वालिफिकेशन के अंदर बीएससी नर्सिंग जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे। पोस्ट बीएससी नर्सिंग जो कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। जो एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। यानी कि बीएससी नर्सिंग, पोस्ट बीएससी और एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। उनके पास कोई भी यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो आपके पास नहीं मांगा जाएगा। लेकिन जो जीएनएम कैंडिडेट है, जीएनएम कैंडिडेट के पास यहाँ पर हर भर्ती के अंदर एक्सपीरियंस मांगा जाता है, तो हो सकता है आरएमएल के अंदर भी आपके पास एक्सपीरियंस मांगा जाए। मिनिमम आपका 50 बेडेड हॉस्पिटल का जो एक्सपीरियंस है वो आपका यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है।
वन ईयर या टू ईयर वो तो फुल नोटिफिकेशन के अंदर आपको पता चलेगा, लेकिन ये कंफर्म है कि जो जीएनएम कैंडिडेट है उनके पास यहाँ पर आपके पास एक्सपीरियंस मांगा जाएगा। तो जो कैंडिडेट जीएनएम में एक्सपीरियंस है तो वो अपना एक्सपीरियंस बनवा ले, अगर नहीं बना है और बना है तो अपना तैयार रखें, क्योंकि जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके बहुत ही जल्द यहाँ पर स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में देख लीजिए एज लिमिट के बारे में यहाँ पर डिस्कस करूँ तो 18 ईयर से लेकर 30 ईयर इसकी क्या रहने वाली है आपकी जो एज लिमिट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट रूल के अनुसार जो एज रिलैक्सेशन है वो आपका यहाँ पर रहेगा, यानी कि जिस प्रकार से गवर्नमेंट के हिसाब से जैसे ओबीसी के लिए थ्री ईयर का है, ठीक है, एससी एसटी के लिए फाइव ईयर का है, उसके बाद पीडब्ल्यूडी के लिए टेन ईयर का है। तो इस प्रकार से जो आपका एज रिलैक्सेशन रहेगा तो वो तो इसी इस वैकेंसीज के अंदर भी आपका लागू होगा और सेम आपका एज रिलैक्सेशन यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में मैंने आपको डिस्कस करेंगे आगे जाके, एज लिमिट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है, एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जाएंगे और लास्ट डेट आपकी कब तक रहने वाली है, इस चीज़ के बारे में भी मैंने आपको यहाँ पर अपडेट कर दिया है, ठीक है। बाकी अगर किसी कैंडिडेट को फिर भी अगर कोई डाउट है और अगर कुछ और चीज़ें पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी बड़ी भर्तियाँ यहाँ पर निकल कर आ रही है। एस जी पी जी आई का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, आर एम एल का भी रिलीज हो चुका है, उसके बाद में ई एस आई सी की भर्ती चल रही है 2024 के अंदर। ये आपके लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी कि 2024 के अंदर आपके लिए बड़ी बड़ी भर्तियां यहाँ पर निकल कर आ रही है और सारी भर्तियां हैं वो नर्सिंग ऑफिसर की भर्तियां हैं और परमानेंट भर्ती है, ठीक है। सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी यही रहेगी कि परमानेंट भर्तियां निकल कर आ रही है। बहुत ही शानदार शानदार भर्तियां आप सभी के लिए यहाँ पर निकाली जा रही है। आप सभी को इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली मैं अपडेट करता आ रहा हूँ कि कौन कौन सी वैकेंसी का जो एडवर्टाइजमेंट है वो रिलीज हो चुका है। तो मेरे प्यारे साथियों, सभी से यही निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दे, जो चाहे साथी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिसे ऐसे ही अपडेट वीडियो हम आपके पास टाइम से लाते रहेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।